इब्राहिम परमेश्वर से तोल मोल क्यों कर रहा था? बार्गेन। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि यहोवा अपने दो स्वर्गदूतों के साथ इब्राहिम के सम्मुख प्रकट हुआ और इब्राहिम ने उनकी बढ़िया खातिरदारी की। फिर यहोवा ने इब्राहिम को उसके पुत्र उत्पन्न होने का निश्चित समय बताया। तो अब आगे, उत्पत्ति 18:16 फिर वे पुरुष वहाँ से चलकर सदोम की ओर ताकने लगे और इब्राहिम उन्हें विदा करने के लिए उनके संग संग चला। तो आगे की आयतों में हमें पता चलता है कि यहोवा और उसके दो स्वर्गदूतों के इब्राहिम के पास आने का मुख्य उद्देश्य क्या था। इब्राहिम को थोड़ा आभास जरूर हुआ होगा कि वे पुरुष सदोम की ओर क्यों ताक रहे थे, क्योंकि इब्राहिम जानता था कि सदोम और अमोरा में घिनौने पाप होते हैं। इसलिए इब्राहिम के मन में यह जानने की जिज्ञासा थी कि यहोवा उन नगरों के साथ क्या करने जा रहा है। परमेश्वर तो इब्राहिम के मन की बात जानता था और इब्राहिम उसका मित्र भी था परमेश्वर का, और परमेश्वर अपने मित्रों से कुछ नहीं छिपाता। इसलिए यहोवा ने कहा, सत्रह, तब यहोवा ने कहा, यह जो मैं करता हूँ सो क्या इब्राहिम से छिपा रखूँ? इब्राहिम से तो निश्चय एक बड़ी और सामर्थी जाति उपजेगी और पृथ्वी की सारी जातियाँ उसके द्वारा आशीष पाएँगी, क्योंकि मैं जानता हूँ कि वह अपने पुत्रों और परिवार को, यानी इब्राहिम, जो उसके पीछे रह जाएँगे, आज्ञा देगा कि वे यहोवा के मार्ग में अटल बने रहें और धर्म और न्याय करते रहें, इसलिए कि जो कुछ यहोवा ने इब्राहिम के विषय में कहा है उसे पूरा करें। मतलब परमेश्वर को इब्राहिम पर विश्वास था कि इब्राहिम अपने वंशजों को यहोवा के मार्ग पर ही चलाएगा। इसलिए परमेश्वर ने यहाँ इब्राहिम से किया हुआ अपना वादा दोहराया, जिसमें उसने कहा था कि इब्राहिम के द्वारा पृथ्वी के सारे कुल आशीषित होंगे। लेकिन जाहिर सी बात है कि परमेश्वर की ये आशीष सदोम और अमोरा पर तो लागू नहीं हो सकती थी, क्योंकि वे तो पाप में जी रहे थे। इसीलिए परमेश्वर इब्राहिम के संतान उत्पन्न होने से पहले ही सदोम और अमोरा को नष्ट करने आया था, ताकि वे आशीषित ना हो पाएँ। बीस, फिर यहोवा ने कहा, सदोम और अमोरा की चिल्लाहट बढ़ गई है और उनका पाप बहुत भारी हो गया है। इसलिए मैं उतरकर देखूँगा कि उसकी जैसी चिल्लाहट मेरे कान तक पहुँची है, उन्होंने ठीक वैसा ही काम किया है कि नहीं, और ना किया हो तो मैं उसे जान लूँगा।
मैं समझता हूँ कि यहाँ जिस चिल्लाहट की बात हो रही है, यह वो चिल्लाहट है जब मनुष्य अपने अहंकार में मनमाना जीवन जीता है और घिनौने पाप करता है और परमेश्वर के विषय में जरा भी नहीं सोचता। तो उनकी यह चिल्लाहट परमेश्वर तक पहुँच गई थी, मतलब उनका पाप बहुत बढ़ गया था। तो यहाँ जो परमेश्वर ने कहा कि उन्होंने पाप ना किया हो तो मैं उसे जान लूँगा, उसका मतलब यह नहीं है कि यहोवा को पता नहीं था कि सदोम और अमोरा की क्या अवस्था थी। परमेश्वर को तो सब पता था, लेकिन यहाँ वो इब्राहिम को समझाने के लिए कह रहा था कि वो सदोम और अमोरा का ठीक ठीक न्याय करेगा, मतलब उनका पाप पूरा हो गया है, इसलिए वो निश्चित उनको नाश करेगा। बाईस, सो वे पुरुष वहाँ से मुड़ के सदोम की ओर जाने लगे, पर इब्राहिम यहोवा के आगे खड़ा रह गया। तो वो बाकी दोनों स्वर्गदूत चले गए और यहोवा थोड़ी देर वहाँ खड़ा रहा, तो इब्राहिम उनसे बात करने लगा। तब इब्राहिम उसके समीप जाकर कहने लगा यहोवा के, क्या सचमुच दुष्ट के संग धर्मी को भी नाश करेगा? अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे फरवरी के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी फरवरी का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में फरवरी के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएँ और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा।
240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे WEBSITE के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।